Hello friends, welcome to Ash Academy. तो फ्रेंड्स, हम लोग लास्ट वीडियो में जो हमारा Biodiversity And Conservation जो सॉल्व कर रहे थे हम लोग mtg fingertips, तो उसमें, उसमें हम लोग क्वेश्चन, फर्स्ट वीडियो में क्वेश्चन नंबर वन से लेके क्वेश्चन नंबर थर्टी तक को सॉल्व कर लिया था, तो ये कंप्लीट हो गया था। अब हमको नेक्स्ट थर्टी क्वेश्चन यानी कि थर्टी वन से लेके सिक्सटी तक को सॉल्व करना है। तो चलो आज इस वीडियो में हम लोग नेक्स्ट थर्टी वन से लेके सिक्सटी तक को सॉल्व कर लेते हैं, ठीक है। तो चलो आ जाते हैं हमारे आज के पहले क्वेश्चन पे, यानी कि थर्टी वन नंबर क्वेश्चन पे। तो देखो थर्टी वन नंबर क्वेश्चन यहाँ क्या दिया गया है, keystone species deserve protection because this, मतलब ये बोला गया है की की स्टोन स्पेसीज जो होता है ये प्रोटेक्शन डिजर्व करता है। क्यों? क्योंकि देखो क्या होता है, की स्टोन स्पेसीज कहते हैं किसको है, की स्टोन स्पेसीज उसको कहते हैं जो कि एक स्पेसीज होता है जो कि एक आ, किसी एक पर्टिकुलर एरिया में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है अदर स्पेसीज को सपोर्ट करने में, ठीक है। तो उन स्पेसीज को हम लोग कहते हैं की स्टोन स्पेसीज। तो ये क्या होगा, बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा अदर स्पेसीज को सपोर्ट करने में, तो इसलिए ये क्या होता है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है इसको आ, क्या करने के लिए, प्रिजर्व करने, डिजर्व, ये प्रोटेक्शन के लिए, ठीक है। तो देखो सर्वाइविंग इन हार्श कंडीशन नहीं, ड्यू टू ओवर एक्सप्लॉयटेशन नहीं, जो इसका आंसर हो जाएगा play an important role in the supporting other species. Thirty one का आंसर क्या आ जाएगा, डी, ठीक है। तो ये चीज़ है। अब आज हमारे next question, question number thirty two में यहाँ match column one with column two and select correct option from the given code. Column one and column two को मैच करना और हमको इन सारे कोड्स में से करेक्ट कोड बताना है कि कौन सा जो होगा वो सही होगा। तो देखो सबसे पहले Ribet Popper hypothesis, Ribet Popper hypothesis जो दिया गया था वो किसके द्वारा दिया गया था, डेविड टिलमैन के द्वारा। किसके द्वारा दिया गया था, डेविड टिलमैन के द्वारा, ठीक है। उसके बाद देखो हमारा क्या है, आ, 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 अच्छा ये क्या है, Ribet Popper hypothesis. Ribet Popper hypothesis किसके द्वारा दिया गया था, आ, रुक जाओ, रिवेट पोपर हाइपोथेसिस जो दिया गया था पॉल अर्लिक के द्वारा दिया गया था। किसके द्वारा दिया गया था, पॉल अर्लिक के द्वारा। और long term ecosystem experiment using outdoor plots ये जो किया गया था ये किया गया था डेविड टिलमैन के द्वारा। किसके द्वारा किया गया था, डेविड टिलमैन के द्वारा, ठीक है। तो ये चीज़ है। फिर उसके बाद क्या है हमारा, आ, उसके बाद है स्पेसीज एरिया रिलेशनशिप, वो दिया गया था अलेक्जेंडर वॉल्ड हम्बोल्ट के द्वारा, यानी कि थर्टी टू का क्या हो जाएगा, ए का वन, बी का टू एंड सी का थ्री, यानी कि थर्टी टू का आंसर क्या आ जाएगा, बी, ठीक है। तो ये चीज़ हो गया। उसके बाद क्या है हमारा, Ribet Popper hypothesis was given by, Ribet Popper hypothesis जो था वो किसके द्वारा दिया गया था, दिया गया था हमारा पॉल अर्लिक के द्वारा। किसके द्वारा, पॉल अर्लिक के द्वारा, ठीक है। तो पॉल अर्लिक कहाँ है, यहाँ है, तो थर्टी थ्री का आंसर क्या आ गया, ए आ गया। अब आते हैं हमारे next question, question number thirty four में यहाँ है organisation responsible for maintaining red list data. तो रेड लिस्ट डाटा जो मेंटेन करता है कौन सा ऑर्गेनाइजेशन उसको मेंटेन करता है, तो वो जो मेंटेन किया जाता है वो आई you C N के द्वारा किया जाता है। किसके द्वारा, आई you C N, यानी कि थर्टी फोर का आंसर क्या आ जाएगा, ए आई you C N.
फिर हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirty five, red data book deals with. Red data book जो होता है किस चीज़ से डील करता है? तो जो रेड डाटा बुक है वो हमारा डील करता है ऑर्गेनिज्म जो एक्सटिंक्शन पे है, वैसे ऑर्गेनिज्म जो एक्सटिंक्शन पे है उससे डील करता है, ठीक है। तो organism on the verge of extinction, यानी कि हमारा थर्टी फाइव का आंसर क्या आ जाएगा, ए आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद है हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स यहाँ है, how many species are documented to be extinct in last five hundred years by U I U C N red list two thousand four. तो हमसे पूछा गया है कि कितने स्पेसीज जो है एक्सटिंक्ट हो चुके हैं लास्ट फाइव हंड्रेड ईयर्स में, जो कि डॉक्यूमेंट किया गया है आई you C N के द्वारा रेड लिस्ट में। तो वो टू थाउ-, टू थाउजेंड फोर वाला जो रेड लिस्ट आया था हमारा आई you C N के द्वारा, तो इसमें कितने स्पेसीज जो है एक्सटिंक्ट कर चुके हैं उसके बारे में बताना है। तो इसमें दिया गया था कि सेवन एट्टी फोर स्पेसीज जो है अभी तक एक्सटिंक्ट हो चुके हैं, यानी कि थर्टी सिक्स का आंसर क्या आ जाएगा हमारा, डी आ जाएगा, ठीक है। तो ये चीज़ है। अब आते हैं हमारे next question, question number thirty seven में यहाँ according to I U C N some of the extinction include. I U C N के अकॉर्डिंग कौन कौन सा कुछ एक्सटिंक्शन है जो कि फ़िलहाल में हुआ है, अ, ये कंसिडर किया गया था, ठीक है। तो देखो हमारा जो हाल फिलहाल में जो एक्सटिंक्शन है वो सबसे पहले डोडो का हुआ है, ठीक है। इंडियन गिजल का नहीं हुआ है, थाइलासीन का हुआ है और स्टेलर सी काउ का, यानी कि जो हमारा जो रिसेंट एक्सटिंक्शन है आई you C N के अकॉर्डिंग वो तीन गो का हुआ है, एक डोडो का हुआ है, थाइलासीन का हुआ है, स्टेलर सी काउ का हुआ है। तो ये तीन तो होगा ही। तो देखो कहाँ कहाँ ऑप्शन में है, वहाँ यहाँ वन टू दो टू भी है तो ये नहीं होगा, तो यहाँ वन भी होना चाहिए, वन थ्री एंड फोर होना चाहिए, यानी कि थर्टी सेवन का आंसर क्या आएगा, सी आएगा, ठीक है। उसके बाद क्या है thirty eight number, Bali Javan and Caspian are. Bali Java and Caspian जो है वो किस चीज़ का स्पेसीज है? तो ये सारा स्पीसीज जो है वो है चीता का। किसका है? चीता का, ठीक है। तो ये सब स्पीसीज है चीता का, ठीक है। तो थर्टी एट का आंसर क्या आ जाएगा हमारा, सब स्पीसीज ऑफ चीता, यानी थर्टी एट का आंसर आ जाएगा हमारा, नहीं थर्टी, अच्छा ये है ना बाली जावान और कैस्पियन है ना, तो ये टाइगर का सब स्पीसीज है। किसका सब स्पीसीज है? टाइगर का। भी गलत मैंने आपको बता दिया कि चीता का, चीता का नहीं है, ये टाइगर का सब स्पीसीज है, ठीक है, गलती से हो गया था। तो ये थर्टी एट का आंसर क्या आ जाएगा, D sub species of tiger, ठीक है। तो ये चीज़ हो गया। अब आते हैं हमारे next question, question number thirty nine में, यहाँ select the correct term for the following definitions. ये सब डेफिनेशंस है और यहाँ पे टर्म दिया हुआ है, तो हमको बताना है कि कौन सा सही टर्म है हमारा किसके लिए, इन सारे के लिए, ये सब स्टेटमेंट में, ठीक है। तो देखो सबसे पहला है the taxon is liable to become extinct if not allowed to realise its full biotic potential by providing protection from the exotic species, human exploitation, habitat deterioration depletion of food. तो ये हमारा है थ्रेटेंड वाला ग्रुप होगा। क्या होगा? थ्रेटेंड वाला, क्या है? थ्रेटेंड वाला ग्रुप होगा। तो देखो थ्रेटेंड कहाँ है? यहाँ है और यहाँ है, तो ये दोनों ऑप्शन तो आपका नहीं होगा, ठीक है। उसके बाद देखो the taxon has been completely eliminated और डाइड फ्रॉम द अर्थ, तो ये जो हो जाएगा वो हो जाएगा एक्सटिंक्ट। क्या हो जाएगा? एक्सटिंक्ट। जो, जो कम्प्लीटली टैक्सॉन एक्सटिंक्ट हो जाता है अर्थ से, वो उसको हम लोग क्या कहते हैं? एक्सटिंक्ट, ठीक है। जो कम्प्लीटली ख़त्म हो जाता है, तो एक्सटिंक्ट यहाँ है और यहाँ भी है, ठीक है। उसके बाद देखो the taxon is facing a high risk of extinction. जब जो स्पेसीज, जो taxon high risk of extinction से करता है वो क्या होता है? वो, आ, वो हमारा होता है रेयर। क्या होता है? आ, नहीं, इंडेंजर्ड होता है। कौन सा होता है? इंडेंजर्ड, इंडेंजर्ड होगा, ठीक है। उसके बाद क्या है? They, they are species with naturally small population either localised और thinly scattered which always at risk from the pest pathogen and exotic species. तो ये होता है हमारा रेयर ऑर्गेनिज्म, ठीक है। तो ये चीज़ है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? इंडेंजर्ड और रेयर, यानी कि इसका आंसर क्या हो जाएगा? थर्टी नाइन का ए हो जाएगा, ठीक है। तो ये चीज़ हो गया। अब आज हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर्टी में यहाँ क्या है? एंटीलोप कर, सर्वी, एंटीलोप सर्वी कैप्रा, यानी कि black buck is, black buck जो है वो क्या है? तो ब्लैक बक जो है वो, वो जो इंडेंजर्ड भी नहीं है, क्रिटिकली इंडेंजर्ड भी नहीं है और एक्सटिंक्ट इन द वाइल्ड भी नहीं है। ये लीस्ट कंसर्न वाला जो है हमारा स्पीसीज है, ठीक है। तो यानी कि थर्ट फोर्टी का आंसर क्या आ जाएगा? ए लीस्ट कंसर्न, ठीक है। तो ये चीज़ हो गया। अब आते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन में यहाँ क्या है? A critically endangered animal is, एक क्रिटिकली इंडेंजर्ड एनिमल जो है वो कौन सा है? तो पैसेंजर पीएन पिजन नहीं, एक्सटिंक्ट हो चुका है, डोडो एक्सटिंक्ट हो चुका है, ग्रेट इंडियन बस्टर्ड ये हमारा क्या है? क्रिटिकली इंडेंजर्ड है, यानी कि इसका क्या हो जाएगा? फोर्टी वन का सी, ठीक है। तो इस तरीके से हम लोग को सॉल्व करते चलना है। उसके बाद देखो हमारा क्या है, match column one with column two and select the correct option from the given code. ये कॉलम वन है, ये कॉलम टू है, ये दोनों को मैच करना है और मैच करके हमको इस ऑप्शन से बताना है कि कौन सा ऑप्शन जो होगा वो सही होगा, ठीक है। तो देखो सबसे पहले बीटा डाइवर्सिटी, तो ये बिटवीन कम्युनिटी डाइवर्सिटी, दो कम्युनिटी के बीच में जो डाइवर्सिटी होता है उसको बीटा डाइवर्सिटी कहते हैं, ठीक है। तो ए का थ्री हो गया। उसके बाद देखो हमारा <clears throat> जो नेक्स्ट है वो क्या है हमारा? Rich biodiversity. Rich biodiversity tropical areas में पाया जाता है। कहाँ पाया जाता है? ट्रॉपिकल एरियाज़ में। तो ये हो गया। फिर गामा डाइवर्सिटी, गामा डाइवर्सिटी क्या होगा? Diversity of whole geographical region, किसके होल ज्योग्राफिकल रीजन में जितना भी डाइवर्सिटी होगा उसको क्या कहते हैं? गामा डाइवर्सिटी, ठीक है।
फिर क्या है एक्सटिंक्ट स्पीसीज, वैसा स्पीसीज जो कि एक्सटिंक्ट हो चुका है वो कौन सा है, तो डोडो जो है क्या है एक्सटिंक्ट हो चुका है, ठीक है। तो उसके बाद फिर है, फिर क्या है क्रिटिकली इंडेंजर्ड स्पीसीज, तो ग्रेट इंडियन बस्टर्ड अभी मैंने आपको बताया था क्या है, एक क्रिटिकली इंडेंजर्ड स्पीसीज है, ठीक है। तो देखो क्या है, ए का थ्री, ए का थ्री यहाँ और यहाँ, मतलब ए और डी जो हो गया वो एलिमिनेट हो गया। उसके बाद क्या है बी का वन, बी का वन यहाँ भी है और यहाँ भी है। सी का क्या है फाइव, सी का फाइव यहाँ भी है और यहाँ भी है, और डी का क्या है टू, डी का टू तो और ई का फोर, तो ये हो गया, यानी कि यानी कि हमारा जो आंसर हो गया वो क्या हो गया फोर्टी टू का बी, ठीक है। चलो ये हो गया हमारा फोर्टी टू नंबर क्वेश्चन। अब आज हमारा next question, question number forty three यहाँ है, the impact of loss of biodiversity include, मतलब जो Biodiversity लॉस होता है उसका इम्पैक्ट क्या क्या है वो हमको बताना है, ठीक है। देखो decline in the plant production, हाँ Biodiversity लॉस होगा तो प्लांट प्रोडक्शन भी डिक्लाइन होगा, तो ये भी होगा। फिर lowered resistant to environmental perturbations, तो बिल्कुल सही है, जब ये, ये जो हमारा Biodiversity लॉस होगा तो इसका रेसिस्टेंस भी क्या हो जाएगा, लो हो जाएगा इन्वायरमेंटल पर्टिवेशंस का, ठीक है, तो ये भी करेक्ट है। उसके बाद देखो a increased variability in ecosystem, क्या है जो इकोसिस्टम है, इकोसिस्टम का जो प्रोसेसेस होता है जैसे कि प्लांट प्रोडक्टिविटी हो गया, वाटर यूज हो गया, पेस्ट एंड डिजीज साइकिल्स हो गया, ये सब भी इंक्रीज कर जाता है, इसका वेरिएबिलिटी जो हो जाता है वो भी इंक्रीज कर जाता है, तो ये भी क्या है करेक्ट है। यानी कि सारा जो है इम्पैक्ट हो है किसका, लॉस ऑफ Biodiversity का, यानी कि फोर्टी थ्री का आंसर क्या आ जाएगा डी, ऑल ऑफ दिस, ठीक है। तो ये हो गया। अब आ जाते हैं हमारे next question, question number forty four में यहाँ है, which of the following statements describe natural extinction. ये स, ये सारा जो स्टेटमेंट है ये इसमें से कौन सा स्टेटमेंट जो है वो नेचुरल एक्सटिंक्शन को डिस्क्राइब करता है, किसको, नेचुरल एक्सटिंक्शन को, ठीक है। तो देखो यहाँ पे extinction abated by human activities, natural extinction किस चीज़ को बत, किस चीज़ को बताएगा वो हमको बताना है, ठीक है। तो जो हम ह्यूमन एक्टिविटीज़ के कारण होगा वो एक्सटिंक्शन नेचुरल तो नहीं होगा, तो ये तो नहीं होगा, ठीक है। उसके बाद देखो हमारा यहाँ पे क्या है, slow replacement of existing species, हाँ जब स्लो रिप्लेसमेंट हो जाता है एग्जिस्टिंग स्पीसीज का उसके कारण जो होगा नेचुरल एक्सटिंक्शन होगा, ठीक है, ये हो गया। Also known as background extinction, इसको हम लोग क्या कहते हैं, बैकग्राउंड एक्सटिंक्शन भी कहते हैं, ठीक है, तो ये भी हो गया। A small population is most likely to be extinct, extinct, तो ये भी क्या है, जब स्मॉल पॉपुलेशन होता है ये ज़्यादा लाइकली टू बी एक्सटिंक्ट होता है, ठीक है। ये क्या हो जाएगा टू थ्री एंड फोर, जब छोटा पॉपुलेशन रहेगा तो वो आसानी से एक्सटिंक्ट हो जाएगा, तो ये भी क्या है करेक्ट है। यानी कि फोर्टी फोर का आंसर क्या आ जाएगा हमारा टू थ्री एंड फोर, यानी कि फोर्टी फोर का आंसर आ जाएगा सी नंबर, ये है। अब आ जाता है हमारा next question, question number forty five में यहाँ है, the term evil quadrant is related with four major causes of. जो हमारा इविल क्वाड्रेट है ये चार मेजर कॉजेज किस चीज़ के चार मेजर कॉजेज से रिलेटेड है वो हमको बताना है। तो जो हमारा इविल क्वाड्रेट है वो रिलेटेड होता है हमारा Biodiversity लॉसेस से। किससे? Biodiversity लॉसेस से, यानी कि 45 का आंसर क्या आ जाएगा हमारा डी। ठीक है, तो ये चीज़ है। उसके बाद है हमारा read the following, read the given statement, select the correct option. इन दोनों स्टेटमेंट को रीड करना और हमको करेक्ट ऑप्शन सेलेक्ट करके बताना है कि कौन सा सही होगा। ठीक है, तो देखो इसमें statement one, tropical rain forest are disappearing fastly from developing countries such as India. तो ये बिल्कुल सही है। जो ट्रॉपिकल फॉरेस्ट, <clears throat> जो ट्रॉपिकल फॉरेस्ट है वो बहुत जल्दी डिसअपियर हो रहा है हमारे डेवलपिंग कंट्री है वहाँ से, क्योंकि देखो यहाँ पे बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट के लिए पेड़ को काटा जा रहा है, तो रेन फॉरेस्ट जो होता है बहुत तेज़ी से डिसअपियर कर रहा है। तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट है। ठीक है, फिर क्या है, no value is attach to this forest because there are poor in biodiversity. नहीं, ये पुअर इन Biodiversity नहीं होते हैं, ये रिच इन Biodiversity होते हैं। क्या होते हैं? रिच इन Biodiversity होते हैं। ठीक है, तो ये हो गया। तो ये स्टेटमेंट वन तो करेक्ट है but statement two is not correct. ठीक है, तो देखो both statement one and two are correct नहीं, statement one is correct but statement two is incorrect. तो ये हो जाएगा फोर्टी सिक्स का आंसर क्या हो जाएगा, B, statement is one is correct but statement two is not correct, is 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 not is incorrect. ठीक है, तो ये हो गया। अब आते हैं हमारे next question, question number forty seven में यहाँ dodo, passenger pigeon, Steller sea cow become extinct in last five hundred years due to. तो देखो ये सारा जो जो एक्सटिंक्शन हुआ है डोडो का, पैसेंजर पिजन का, स्टेलर सी काउस का, आ, ये एक्सटिंक्ट हुआ है लास्ट फाइव इयर्स में। तो इसका मेन रीज़न क्या है? इसका मेन रीज़न था हमारा ओवर एक्सप्लॉयटेशन। क्या है? ओवर एक्सप्लॉयटेशन, ओवर एक्सप्लॉयटेशन। ठीक है, तो ये चीज़ है। तो ओवर एक्सप्लॉयटेशन यानी कि फोर्टी सेवन का आंसर क्या हो जाएगा, बी, ओवर एक्सप्लॉयटेशन। ठीक है, तो ये चीज़ है। अब आज हमारे next question, question number forty eight में देखो यहाँ पे, an exotic species that is introduced in a new area spread rapidly and eliminates native species. देखो एक एग्जॉटिक स्पेसीज जो होता है वो एक नए एरिया में इंट्रोड्यूस किया जाता है और वो बहुत तेज़ी से स्प्रेड करता है और वहाँ का जो नेटिव स्पेसीज है उसको एलिमिनेट कर देता है। ठीक है, तो ये, तो ये जो एग्जॉटिक स्पेसीज है उसको हम लोग क्या कहते हैं? तो उसको हम लोग कहते हैं इनवेसिव स्पीसीज। क्या कहते हैं? इनवेसिव स्पीसीज। ठीक है, तो यहाँ पे कहाँ दिया हुआ है, बी में दिया हुआ है, यानी फोर्टी एट का आंसर क्या आ जाएगा, बी आ जाएगा। ठीक है, तो ये चीज़ हो गया। अब आते हैं हमारे next question, question number forty nine में, यहाँ which of the following fish lead to extinction of an ecologically unique assemblage of more than 200 species of cichlid fish in Lake Victoria of East Africa. तो देखो क्या हुआ है, ये जो एक किकिड, यहाँ हमारा ईस्ट अफ्रीका में एक लेक विक्टोरिया था, वहाँ पे किकिड फिश बहुत ज़्यादा जो नेटिव थे वो पाए जाते थे 200 स्पीसीज के अप्रॉक्स, ठीक है। लेकिन वहाँ क्या किया गया, एक फ़िश को इंट्रोड्यूस किया गया था। क्या किया गया था, एक फ़िश को इंट्रोड्यूस किया गया था जो कि क्या किया, इस किकिड फिश के जो किकिड फिश का बहुत सारे वेराइटीज़ जो स्पीसीज़ था उसको एक्सटिंक्ट कर दिया। तो वो कौन सा कौन सा हमारा फिश जो था वो वहाँ यूज किया गया था, तो वो किया गया था नील पर्च। क्या किया गया था, नील पर्च। नील पर्च वहाँ डाला गया था और उसके कारण क्या था, बहुत सारा किकिड फिश का स्पीसीज जो है वो एक्सटिंक्ट कर दिया गया था, ठीक है। तो ये चीज़ है, यानी कि फोर्टी नाइन का आंसर क्या आ जाएगा हमारा, सी नंबर, ठीक है। तो ये हो गया। अब आज हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी में है, identify the group of organism marked A and B. ये ए एंड बी ऑर्गेनिज्म दिया हुआ है, इसको हमको आइडेंटिफाई करना है पाई डायग्राम में एंड नंबर ऑफ जो कि मेजर टेक्स ऑफ प्लांट्स जो है वो बनाता है उसके बारे में, ठीक है। तो देखो यहाँ पे क्या है, आ, ये जो है हमारा, ये क्या है, ये है हमारा फंजाई। क्या है, फंजाई। और ये जो है हमारा वो क्या है, ये है एंजियोस्पर्म्स। क्या है, एंजियोस्पर्म्स, यानी कि फिफ्टी का आंसर क्या आ जाएगा, सी, ठीक है। तो ये चीज़ है। अब आते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी वन में। देखो यहाँ पे फिफ्टी वन में क्या है, the exotic species which when introduced in in India become notorious weed. देखो uh, एक एग्जॉटिक स्पेसीज है जो कि इंट्रोड्यूस किया गया था इंडिया में, वो बहुत ज़्यादा नोटोरियस वीड में बदल गया। वो कौन सा स्पेसीज है, देखो लैंटाना कैमारा ये हुआ था, इक्नोरिया क्रेस्पिस ये भी किया गया था, पार्थेनियम हिस्टोर हिस्टोरोपस, ठीक है, जो कि हमारा जो कैरेट ग्रास है वो है। तो ये सारा स्पेसीज जो है इंडिया में एग्जॉटिक स्पेसीज था जो कि इंट्रोड्यूस किया गया था और ये एक नोटोरियस वीड बन गया था, ठीक है, ये सारा। तो ये फिफ्टी वन का आंसर क्या हो जाएगा, डी। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये किसी भी आपसे पूछा जा सकता है, तो इसको याद रखना, ठीक है। तो ये चीज़ ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलो अब आते हैं हमारे next question, which one of the following fish is being which of the following fish is being illegally introduced for agriculture purposes and is posing a threat to the indigenous catfishes in of Indian rivers. तो देखो इंडियन रिवर्स में कौन सा एक हमारा फिश है जो कि एग्रीकल्चर प्रोसेस पर्पसेस के लिए इंडि जो है इंट्रोड्यूस किया गया था इंडिया इंडियन रिवर्स में, जो कि इंडिजिनस कैट फिशेज को क्या कर रहा है, थ्रेट दे रहा है, वो कौन सा स्पीसीज था, वो था हमारा क्लैरिस गैरिपिनस। कौन सा था, क्लेरिस गैरिपिनस, ठीक है। यानी कि हमारा कहाँ दिया है, क्लेरिस गैरिपिनस यही है, यानी कि फिफ्टी टू का आंसर क्या आ जाएगा, ए आ जाएगा, ठीक है। तो ये चीज़ है। अब आते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी थ्री में यहाँ क्या है, introduction of alien species into new area poses a threat of extinction of indigenous species due to.
देखो वहाँ पे क्या हो रहा है कि एक एक एरिया, न्यू एरिया में कोई एक एलियन स्पेसीज को हम लोग क्या कर रहे हैं, इंट्रोड्यूस कर रहे हैं, उसके कारण क्या होता है, एक्सटिंक्शन हो जाता है इंडिजिनस स्पीसीज का। किसका एक्सटिंक्शन हो जाता है, इंडिजिनस स्पीसीज का। तो ये किस कारण से होता है वो हमको बताना है, ठीक है। तो देखो वहाँ पे क्या होता है कि वहाँ पे नेचुरल प्रीडेटर नहीं रहता है, और नेचुरल प्रीडेटर नहीं रहने के कारण क्या होगा कि उस जो हम लोग नया स्पीसीज इंट्रोड्यूस किए वो उसका कोई एक, उसको कोई मार ही नहीं सकता है। तो क्या होता है वो वहाँ का जो, वहाँ का जो नेटिव स्पीसीज होता है उसको वो क्या करता है, उससे कम्पीट अच्छे से कर लेता है और वहाँ पे क्या होता है ज़्यादा ग्रो कर जाता है। इसलिए क्या होता है इंडिजिनस स्पीसीज को एक्सटिंक्ट करा देता है, ठीक है। यानी कि यहाँ क्या हो जाएगा, एब्सेंस ऑफ नेचुरल प्रीडेटर्स। क्या हो जाएगा, एब्सेंस ऑफ नेचुरल प्रीडेटर्स, यानी कि 53 का सी नंबर। चलो आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 54। यहाँ क्या है, there are four major causes of accelerated rate of species extinction. यहाँ चार मेजर कॉजेज है एक्सेलरेटेड रेट का स्पीसीज एक्सटिंक्शन का, which are collectively called as the evil quadrant, सबको इविल क्वाड्रेंट कहते हैं, ठीक है। Which of the following is not included in the evil quadrant, इन सब में से कौन सा जो है इविल क्वाड्रेंट के अंदर नहीं आता है। तो ओवर एक्सप्लॉयटेशन आता है, को एक्सटिंक्शन भी आता है, पॉल्यूशन नहीं आता है, एलियन स्पेसीज इन्वेजन आता है। यानी कि 54 का आंसर क्या हो जाएगा हमारा बी। ये तीनों होता है, बाकी ये जो है नहीं होता है, ठीक है। उसके बाद देखो major causes of large number of species extinction are, इन सब में से ये चारों जो है, इन सब में से हमको बताना है कि मेजर कॉज क्या है स्पेसीज एक्सटिंक्शन का, उसके बारे में। देखो ये चारों क्या है, habitat loss and fragmentation, co extinction, over exploitation, alien species invention invasion, ये सब क्या है, इविल क्वाड्रेंट है। क्या है, इविल क्वार्टेट है, ठीक है। तो इविल क्वार्टेट चा, ये चारों इविल क्वार्टेट जो होता है क्या होता है, मेजर कॉज होता है किसका, हमारा स्पीसीज एक्सटिंक्शन का। तो ये चारों हो जाएगा, हैबिटेट लॉस एंड फ्रेगमेंटेशन भी होगा, को एक्सटिंक्शन भी होगा, ओवर एक्सप्लॉयटेशन भी होगा, एलियन स्पीसीज इन्वेजन भी होगा। यानी 55 का आंसर क्या आ जाएगा, D one two three and four, ठीक है। तो ये चीज़ है। चलो आ जाते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 56 में है, when a species becomes extinct. क्या बोला गया है, जब कोई एक स्पीसीज एक्सटिंक्ट होता है, the plant and animal species associated with it in an obligatory way also become extinct. तो क्या बोला गया है कि जब कोई एक स्पीसीज एक्सटिंक्ट होगा तो उससे जो रिलेटेड प्लांट और एनिमल जो था वो भी ऑब्लिगेटरी वे में क्या हो जाएगा, एक्सटिंक्ट हो जाएगा। तो इस फिनोमेना को हम लोग क्या कहते हैं, इसको हम लोग बोलते हैं को एक्सटिंक्शन। क्या बोलते हैं, को एक्सटिंक्शन, ठीक है। क्योंकि एक स्पेसीज के कारण दूसरा स्पेसीज जो हो रहा है एक्सटिंक्ट हो रहा है, तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, को एक्सटिंक्शन।
ठीक है, यानी कि 56 का आंसर क्या आ जाएगा, डी को एक्सटिंक्शन। ठीक है, तो ये चीज़ है। अब आते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 57 में यहाँ है, the reasons behind conserving biodiversity have been grouped into which of the following categories. जो हमारा रीजंस है Biodiversity को, the reasons behind conserving biodiversity have been grouped under, जो जो हमारा जो रीज़न है हमारा Biodiversity के कंजर्वेशन के लिए, उसको ग्रुप किया जाता है किन कैटेगरीज के बेसिस पे, उनको हमको बताना है। देखो उसको तीन कैटेगरीज में बता बांटा जाता है। सबसे पहले नैरोली यूटिलिटेरियन, फिर क्या होता है ब्रॉडली यूटिलिटेरियन, और फिर इथिकल। ये तीनों के बेस, ये तीनों के अंडर हम लोग क्या करते हैं, जितना भी कॉजेज होता है हमारा कंजर्विंग Biodiversity कंजर्व करने का रीज़न जो होता है, इन तीनों के अंदर जो है हम लोग क्या करते हैं, ग्रुप करते हैं। तो ये क्या हो जाएगा, ऑल ऑफ दिस हो जाएगा, यानी कि 57 का आंसर क्या हो जाएगा, डी ऑल ऑफ दिस. ठीक है, तो ये चीज़ हो गया। अब आते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 58 में यहाँ है match column one with column two and select the correct option from the given code. ये कॉलम 1 है, कॉलम 2 है, इन दोनों को मैच करके हमको इन कोड से क्या बताना है, सारी करेक्ट आंसर बताना है। ठीक है, तो देखो सबसे पहला हमारा यहाँ पे क्या है, ब्रॉडली यूटिलिटेरियन। ठीक है, तो ब्रॉडली यूटिलिटेरियन जो होगा उसमें जो ब्रॉडली यूटिलिटेरियन जो है उसमें क्या होगा, उसमें जो ब्रॉडली यूटिलिटेरियन आता है उसमें आता है हमारा आ, एम, जो हमारा ब्रॉडली यूटिलिटेरियन आएगा आ, उसमें उसमें जो आएगा वो आएगा हमारा अमेज़न रेन फॉरेस्ट। ठीक है, उसके बाद क्या है, क्योंकि वहाँ से बहुत सारा जो हमारा डायरेक्ट मेनली ब्रॉडली यूटिलिटेरियन जो आता है, जो हम लोग डायरेक्ट हम लोग जो हम लोग इनडायरेक्ट वे में किसी चीज़ को हम लोग क्या करते हैं उससे फ़ायदा लेते हैं, उसी को हम लोग क्या कहते हैं, उसी को ग्रुप करते हैं हम लोग किसमें, ब्रॉडली यूटिलिटेरियन में। ठीक है, यानी कि जैसे हम लोग जब अमेजोन रेन फॉरेस्ट है वो क्या हमको प्रोवाइड कर रहा है, मेनली ऑक्सीजन वहीं से आता है, तो इसको हम लोग लंग्स ऑफ अर्थ बोलते हैं। तो ये क्या कर रहा है, ऑक्सीजन प्रोवाइड कर रहा है, तो उसे हम डायरेक्टली एक तरह से क्या कर रहे हैं, उस पर डिपेंडेंट है, इनडायरेक्टली और डायरेक्टली डिपेंडेंट है उस पर। ठीक है, तो ये चीज़ है। ठीक, उसके बाद क्या है, रेस्पेरिन। रेस्पेरिन जो होता है वो रोविल्फिया से ऑब्टेन होता है, किससे, रोविल्फिया से। ठीक है, फिर क्या है, नैरो यूटिलिटेरियन। नैरो यूटिलिटेरियन जो है हमारा फाइबर एंड फायरवुड्स आएगा। एग्जॉटिक स्पेसीज जो है लेंटाना कैमरा आएगा। ठीक है, तो देखो ए का क्या है टू, ए का टू यहाँ भी और यहाँ भी, ये नहीं हो गया। बी का क्या है फोर, यहाँ और यहाँ, तो ये नहीं होगा। फिर उसके बाद क्या है, सी का थ्री यहाँ, तो हो गया आंसर फिफ्टी एट का ए। चलो ठीक है, तो ये हो गया। अब आते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 59 में है more than 25% of the drugs are derived from plants. सही है, जो more than 25% of the drugs जो है वो प्लांट से ऑब्टेन होता है। What kind of benefit does it it describe, तो ये किस तरह का बेनिफिट हमको डिस्क्राइब कर रहा है। ठीक है, तो ये जो है हमारा डायरेक्ट इकोनॉमिक वैल्यू डिफाइन कर रहा है, किसको, डायरेक्ट, डायरेक्ट इकोनॉमिक वैल्यू, ठीक है, तो ये है, तो ये हो जाएगा हमारा डायरेक्ट इकोनॉमिक वैल्यू, यानी कि 59 का आंसर क्या आ जाएगा, सी, ठीक है। तो ये चीज़ है। अब आते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 60 में, dash is the exploration of molecular genetic and species level diversity for gaining the products of the economic importance, ठीक है। तो ये है, तो ये जो हमें बोला जा रहा है कि किस, किस चीज़ को यूज़ करके हम लोग मॉलिक्यूलर जेनेटिक और, अ, अ, जो स्पेसीज लेवल डाइवर्सिटी है उससे हम लोग प्रोडक्ट इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस के लिए प्रोडक्ट गेन करते हैं, तो वो हम लोग करते हैं बायो प्रोस्पेक्टिंग के द्वारा। किसके, किसके द्वारा? बायो प्रोस्पेक्टिंग के द्वारा। किसके द्वारा? बायो प्रोस्पेक्टिंग। तो बायो प्रोस्पेक्टिंग कहाँ दिया हुआ है? बी में दिया हुआ है, यानी कि 60 का आंसर क्या आ जाएगा हमारा, बी आ जाएगा, ठीक है। तो ये सब क्वेश्चन जो था मुझे आपको इस वीडियो में कराना था, तो इस वीडियो में मैंने आपको बता दिया क्वेश्चन नंबर वन, थर्टी वन से लेके 60 तक को। अब जो लास्ट वीडियो रहेगा इस चैप्टर का वो रहेगा क्वेश्चन नंबर 61 से लेके 100, क्योंकि अब इसमें 100 क्वेश्चन है तो टोटल 40 क्वेश्चन और बच रहा है इसमें, ठीक है। तो ये चीज़ है। तो आपको मैं अब इतना, अ, अ, कल जो वीडियो, अ, मे बी कल ही आ जाएगा ये वीडियो, जो, जो बचा हुआ रहेगा वो कल ही आपको, अ, अभी जो रिकॉर्ड करके मैं आपको डाल दूँगा, ठीक है। तो कल जो होगा ये वीडियो आ जाएगा, तो ये चैप्टर आपका मे बी कल कंप्लीट हो जाएगा, ज़्यादा, ज़्यादा चांसेस यही, क्योंकि मुझे, मेरे देखो मैं, मुझे जितना टाइम मिलता है उसी हिसाब से करता हूँ, क्योंकि ऐसा तो है नहीं कि मैं भी फ्री बैठा रहता हूँ, मेरा भी क्लासेस रहता है, अब हॉस्पिटल जाना होता है, तो बहुत सारी चीज़ें रहती हैं, तो उस हिसाब से जो मैं क्लियर करा दूँगा, ठीक है। तो ये हो गया। तो चलो बस इस वीडियो में इतना ही बताना था। आई होप आपको सारे क्वेश्चन समझ में आ गए होंगे। अगर फिर भी कोई कन्फ्यूज़न रह जाता है तो आप कमेंट कर लेना, और, अ, और अगर आप, अ, आपको ये वीडियो अच्छा लग रहा है तो अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करो, ताकि उनको भी पता चल सके कि हम लोग ऐसे ऐसे क्वेश्चन जो है वो सॉल्व करवा रहे हैं, ठीक है। तो बस, और अगर आप, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। तो बस इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching.